जैसा कि आपने देखा देश में दो बड़े-बड़े ऐसी शरमनाग घटना है जो हमारे बीच आपको देखने को मिली सबसे पहले उन नौ में एक रेप किया जाता है देश की बेटी के साथ उसके बाद जब पिता मदद की गोहार लगाने पुलिस टेशन जाते हैं तो उस पिता को मदद की जगा पे मौत दे दी जाती है और कुछ BGP के दबंग MLS सहगल के साथी कुछ अंगुठा लेते वे देखे जाते हैं साथी साथ शरम ना घटना शरम सार कर दिया निर्भया हत्या काण के बाद आपने देखा आसिपा जम्मू कश्मीर की कटवा जिले में रहने वाली एक आठ साल की मौसुम बच्ची को जिसका नाम जैसल है वो मंदीर का सेवक है वो सेवक उस बच्ची के साथ आठ दिन तक मंदीर में बलतकार करता रहता है करता रहता है उसके साथ उसका बेटा एक पुलिस ओफसर और एक कोई वहां का दीजी और उसके साथ उसका भांजा ये सब लोग इनवाल एक मासुम बच्ची का बलतकार करने के बाद आठ दिन तक जहां पे पूरी दुनिया देश के शरधालू आते हैं पूजा करते हैं जो राम को मानते हैं अगर राम भी आज होते हैं तो वो भी शरम से शरम सार हो जाते हैं और उनका सर शरम से नीचे ज जूग जाता दूसरी बात आज आपने देखा मैं एक वकील होने के नाते आप को ये चीज़ बताना चाहता हूं कि जम्मू कश्मीर में जब पोलीस अपनी चास शीट तैयार करके कोट में दाखिल करने जा रही थी तो कुछ ऐसे बिकेवे दलाल मैं उन्हें दलाल कहना चा गया रेप किया गया तुकड़े उसके चेहरे पे पत्थर से कुचल दिया गया मैं उन लॉयरों से पूछना चाहता हूं कि आपके घर बेटी नहीं आपके घर मा नहीं कि आपके घर बेहन नहीं और शरमसार करने वाले घटना ये रेप करने वालो पहले ये तो सोच ले थे जो भारत माता के नारे लगाने वालो, पहले उस भारत माता को तुमने शरम सार कर दिया, भारत माता की नजरे जमीन पे गिरा दी तुम लोगों ने, जिस मा ने तुमे ज़नम दिया, आज उसके ही चीर हरण कर दिया तुम लोगों ने, तुम से बड़ा पापी कौन होगा, औ और एड़ोकेटों से मैं कहना चाहूंगा कि हम जो काम अपनी नीजी जिन्दगी में करते हैं वो कीजिए जो बार असोसियेशन की तहट आते हैं वो कीजिए लेकिन उसके चलते हुए आपने जो ये एक नया रूप दिखाया हुआ जैशरी नाम के नारे लगाके आप विप् और उन संगियों के साथी हैं जो रोज आए दिन कभी मुसल्मानों को कभी दलीतों को कभी हिंदूों को और कभी जैन कभी मराठाओं को सिक्तिसाईयों को अपनी हवस का शिकार बना रहे हैं ऐसे भेडियों को मैं तो ये कहना चाहूँगा एक लोयर होने के नाते से एक लो प्रोट में नहीं इनकी सुनवाई करने देंगे तो ऐसे लोगों को चोराये पे लटका देना चाहिए बड़ी शरमसार घटना आठ साल की बच्ची आसिवा जिसका नाम उसे बड़ी बरबरता से आठ दिन तक भियोशी के इंग्जेशन दिये जाते हैं भियोश करने के बा वाले उनके कारे करता जो एक बच्ची की रेप करते हैं और बड़ी बरबरता से उसका चैरा कुचल देते हैं उसके बाद ऐसे आरोपियों को आप जैसे लोयर सपोर्ट करते हैं बड़ी शरमसार घटा क्या आपके घरमा नहीं क्या आपके घर बहन और बेटी नहीं मैं कि देश के फ्रॉड जो देश का पैसा लेके भाग रहा है सो को सपोर्ड मैं नहीं मैं हक के साथ इस कोट को पहना था और मरने के बाद ही यह कोट उतारूँगा यह ग्याद रख लीजे में देश देखिए मेरे साथ युवा खड़े हैं और यह युवा कितने आक्रोश में है यह बच्चों से बुछता हूँ बताऊ वेटा वेटा आप क्या लगता है वो वो ला किया राय है उनको तो लटका देना जाऊ-पाष पहर लटकादेना चाहिए ऐसे बच्छीों के साथ ऐसा करते हो औगलती है उनकी समझना जाते हो जैसे आप मुझे देख़के मेरे पर आप क्या करना चाहिए उसको आप आई रिज्वान जी यह देखिए मेरे साथ एक समास से रिज्वान जी है आप यह बताईए कि यह जो हुई है आपको क्या लगता है इससे देश का मनोबल बढ़ रहा है या भारते जंता पार्टी का सर्फ चपन इंच का सीना और फूल गया या अब आरोपी इसी तरह बेडर से माँ भेलों का बलतकार करें कि देखिए जो दुर्गटना यह बहुती घंविर दुर्गटना है पूरे हिंदुस्तान में इसके ओपर हर लोग हर जगा मुच्चे निकाल रहे हर जगा इस पर दुप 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 दुपाई हो निर्भया हत्पिया कांड हुआ था तो यह बीजेपी के कारे करता यह कहते थे और यह रस्ते पर उतरते थे कि इनके खिलाब ऐसे एक जज्जमेंट पास होने चाहिए कि फासी लगवा दो और कोई फास्ट्रेक कोड से फासी लगनी चाहिए लेकिन आज जब 8 साल की मासू सबस्की लुद्रिया यह बेर्प नेता प्जिप्स और बेटी के साथ की सबस्कार वाहा है कि देश्ठी के साथ बलकार रहा है प्राइम मिनिस्टर जी कहते हैं बेटी बचाओ बेटी पड़ा और यह सब इतनी बड़ी बड़ी बाते कहते हैं आज वो कहां पर एक भी उने ट्यूट पर ट्यूट नहीं किया एक भी भयान बाजी नहीं की हर कुगा हिंदुस्तान इसके सदमे में गुजर रहा है आसीपा अपनी चोटी बच्ची का रेप हुआ है बहुत ही गलत बात है और जब तक बीजेटी सरकार में नहीं थी बहुत बड़े-बड़े मुद्या पोजिशन में बैटकर उठा जी इमराज के एक सरके दंस्तर लाने की बात कर जी तिया शोष्मा सोलाज का है ग्रे मंतरी का है र वो MLA, दबंग MLA सहगल ये कहता है कि मेरा पुलिस कुछ नहीं कर सकती उसे पुलिस सेकरोटी देती है उसके बीवी बच्चे आके खड़े होते हैं सामने अरे सहाब अपने बीवी बच्चों की नजर कैसे मिला पाओगे ये तो बता दो एक बेटी के साथ बलतकार किया है और तू इतनी नीच हरकत कर सकता है तूने तो भारत हमा के मान सम्मान को नीचे गिरा दिया और तूने तो ये भी भूल गया कि तुझे पैदा करने वाली एक मा थी जनम देने वाली एक मा थी अरे उस आच साल की मासूम बच्ची ने क्या भी गाड़ा था जिसके साथ पनत करताओं ने मिलके ऐसी दर्दनाग खटना को अंजाम दिया मैं अपनी पूरी ताकत से मैं जरूर मुझसे जो मदद लगेगी मैं अपने लौ के माध्यम से उनकी मदद करूंगा और मैं सैल्यूट करता हूँ उस महीला लौयर का जिसने ये केस को अपने हाथ में लिया और ऐस इसे नकुंसक लौयरों का जो ऐसे जैश्री राम नारे देकर केस को डाइवर्ट कर रहे हैं दोस्तों यह नहीं हिंदूों का मसला है यह ना मुसल्मानों का मसला है यह देश को शरम सार करने वाली एक बहुत दर्दनाग घटना है जो घटी है और इसके लिए सिर्फ एक सि और इसके सिवा कुछ नहीं कोई बेबस नहीं होगा कोई लाचार नहीं होगा जो आज तक हुआ है वो बार-बार नहीं होगा सरकार तुरंट फासीदेए इस तजाए जिसने की है लोगों को पैसा हतिया के माभेनों के ओपर बुरी नजर दालते हैं इन पे कारवाई कीजि और ऐसे MLA MPO को सदस्दा रद कीजिए, क्योंकि कानून में अनपडों की गिंती नहीं, पड़े लिखों को बनाईए आप लोग और आप लोग इने चुनके देते हैं न, देखिए आज हमारी मा भेने बेटियां रस्ते पे सेफ नहीं है, ऐसे आरोपियों नोच नोच के खा बच्चियों को, माओं को, बैनों को, ऐसों के लिए बड़ी श्रम सारगटना, सिर्फ चोहराय पे लटकाके, राश्ठाकरे जी ने भी हाली में एक प्रस्पॉंकर्स में कहा, कि बीजेपी चाती है, दो हजार उननीस से पहले हिंदो मुसलिम दंगे कराए जाएं, और साथ इस देश में राम मंदिर का विशे फिर लाएं, लोगों को डाइवर्ट करें, एक दूसरों को मारें, काटें, फिर भारतिय जंता पाटी, फिर से अपना राच करें, बस जादा ना कहते वे लोग आप समझदार हैं, आप इस बात को समझेंगे, मेरी अगर राय अच्छी लगे, तो यह मेसिज आगे फॉर्वड कीजिए, जै हिंग, जै भारत, जै महाराश्ट, जै भीन